हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि गर्भावस्था के दौरान हमें लीची खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कई बार कुछ ऐसे भी फूड आइटम होते हैं जिसके कुछ बैड इफेक्ट आपकी pregnancy में आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो क्या लीची इसी कैटेगरी में आती है? क्योंकि मन में हमारे बहुत सारे सवाल होते हैं। तो देखिए, लीची में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ऐसा मैं नहीं कह सकती हूँ कि न्यूट्रिएंट नहीं होते हैं, लेकिन इसकी तासीर काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है। तासीर गर्म होने की वजह से ये आपकी pregnancy के लिए ठीक नहीं होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म तासीर वाली चीज़ें खाना आपको pregnancy में अवॉइड करने के लिए आपकी डॉक्टर्स भी बोलती हैं, डाइटिशियन भी बोलती हैं। तो ये ज़्यादा अगर हीट क्रिएट हो जाती है, उससे आप लोग बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जिनको फीवर होने के बाद उनके होंठों के पास थोड़े से दाने दाने से निकलते हैं, कुछ एक घाव सा बन जाता है। वही चीज़ें आपको लीची के कंजम्पशन के बाद भी आपको दिखाई देती है। मतलब अगर आप लीची खाते हैं तो आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा आपकी तासीर बढ़ती है और आपको होंठ के पास कुछ घाव हो सकते हैं, ड्राइनेस आ सकती है और कई बार बहुत सारी महिलाओं को एलर्जी भी देखी जाती है, लाइक उनकी स्किन पे रैशेस हो सकते हैं, इचिंग हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको लीची खाने के बाद देखने के लिए मिल सकती है। और कई बार तो इतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाती है तो हैमरेज होने के भी चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हैं, लाइक ब्लीडिंग होने की समस्या देखी जाती है। तो ऐसे केस में मे बी शायद आपकी मिसकैरेज हो जाए या फिर प्री मैच्योर डिलीवरी के भी खतरे बढ़ते हैं। तो ऐसे केस में आपको लीची को अवॉइड ही करना चाहिए। और कई बार महिलाओं को ऐसा देखा गया है कि लीची का अगर वो सेवन करती हैं, कई बार तो मॉडरेशन से बाहर भी जाता है, तो ऐसे केस में उनकी जो डायबिटिक जो लेवल होती है, यानी कि जेस्टेशनल डायबिटीज़ की अगर मैं बात करूं तो शुगर लेवल तुरंत से बहुत ज़्यादा ही फ्लक्चुएट करता है, कई बार बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। तो ऐसे केस में कुछ अनचाहे खतरे भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो यही रिकमेंड किया जाता है कि आपको लीची ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। फिर भी अगर आपको क्रेविंग हो रही है, कुछ बहुत ही ज़्यादा खाने की इच्छा कर रही है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि pregnancy में आपको क्रेविंग काफ़ी ज़्यादा होगी, तो ऐसे केस में आप अपनी गायनी से ज़रूर बात कर लीजिए कि क्या एक दो या फिर अगर आप मॉडरेशन में कुछ लीची का प्रयोग करते हैं तो ये हार्मफुल है या नहीं है। तो वो जैसे आपको सलाह देंगी वैसे आप कर सकते हैं, लेकिन किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है। कहा जाता है अति सर्वत्र वर्जते, तो किसी भी चीज़ की अति मत करिएगा। बाकी ये video अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है Twins my world care, उसे भी विजिट करना मत भूलें। Thank you so much for watching Twins my world.